जी हाँ, आज हम बनाने जा रहे हैं भिलेज अस्टाइल चिकन टिक का सबसे पहले आग जराएंगे चिला हुआ लहसुन हरी मिर्च इसे बारिक कूट लेंगे हमने चिकन लिया है, इसका बॉंड है निकाल दिया है, इसके वांदर में काटा होता है जो आब इसे छोटा-छोटा पीशेस में कट करेंगे छोटा-छोटा पीशेस में कट करनें से जल्दी पकता है अब इसमें जो हमने कूटा था अधरक मिर्चिक लैसुन सारा इसमें निकाल लेंगे थोड़ा सा हल्दी पोडर, स्वाद नुसार नमक डालेंगे अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें एक अंडे को डालेंगे अंडा डालने से उपर से कोटिंग हो जाता है बापस इसे मिक्स करेंगे थोड़ा से इसमें डालेंगे सरसो देल इसमें हम लोग टिका बनाएंगे इसमें गुथेंगे इसे अच्छे से साप कर लेते हैं आप देख सकते हैं एक करके इसी तरीके से इस बायर में हम डालते जाएंगे एक बायर में हमने इसे गुथ लिया है इसी तरह बचे हुए जिकन को भी हम गुथ लेंगे आप देख सकते हैं कितना सुन्दर लग रहा है देखने में हमने आग जलाया था उसका लव तयार हो गया है अगार अब इस पर एक जाली रखेंगे एक करके उपर से इसे रख देंगे चिकन को अब अब बिल्कुल धीमा आज पर पक रहा है नीचे सो दूँआ निकल रहा है उपर से तेल हलका फलका नीचे गिरता है अगार पे उसी से दूँआ उठ रहा है अब इसे पलट लेते हैं चारो साइड से इसे पलट पलट कर अच्छी से पकाएंगे आप देख रहे हैं इसका कलर चेंज होते जा रहा है यह बिल्कुल अच्छी तरीके से पक रहा है कि अगर पासा लोगे जाएंगे पास अगर पासा लोगी तेशीय स्टाइल चेंटिक का यह बिल्कुल रेडी हो गया है एसे भाइया लोग टेस्ट करेंगे आप देख सकते हैं कितना अच्छी से यह पग गया है बिल्कुर अच्छी तरीके से यह लोग देश्ट करके बताएंगे कैसा बना है अच्छा बता रहे हैं लाइक दे रहे हैं आपको भी एरेश्ट अच्छा लगेते वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेर करें फ्रेंट्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अब लिए और देखने के लिए इचते हैं is वीडियोग से अबदेगाई